नया दिन नई खबर, हर बड़ी खबर पर हमारी नजर, खबर जिसका हम पर, आप पर और देश की सियासत पर होगा असर। और इस बड़ी खबर के हर पहलू पर बजेगा नगाड़ा, क्योंकि यह है जनता का Akhada. नमस्कार, मैं हूं Anand Narasimhan.
अंबाला का मुलाना इलाका है और यहाँ पर आप देखिए जो नदी है वो पूरी तरह से उफान पर है।
यमुना से सटे इलाकों में लगातार मुनादी हो रही है। अभी हम जहां खड़े हैं ये इलाका यमुना से सटा इलाका है।
उत्तराखंड में तेज बारिश होने के बाद लैंडस्लाइड हो रही है। मेरे पीछे जो नदी आप देख रहे हैं ये पिंडर नदी है।
लगातार बारिश से ऋषिकेश में त्रिवेणी घाट पूरा जलमग्न हो गया है।
चौदह घंटे से हो रही बरसात के चलते पूरा यमुनानगर जलमग्न हो चुका है।
मध्य प्रदेश में बाढ़ के हालात हैं, खासतौर से मालवा निमाड़ इलाके में हालात बेकाबू होते जा रहे हैं।
धनगढ़ी नाले के पास आप देख सकते हैं कि काफी बहाव इसमें है और पुलिस ने जो है ट्रैफिक रोका हुआ है।
डिकोची में, उसके बाद सनेल में जो उत्तराखंड का इलाका है, उसके बाद आराकोट में। ये जो पहली तस्वीर आप देख रहे हैं ये आराकोट की तस्वीर है।
यमुना से सटे इलाकों के लिए खतरा।
जी हां, पहाड़ों से जमीन तक जल प्रलय। जम्मू के मछली पकड़ने पहुंचे जम्मू में मछली पकड़े पहुंचे न, लोग नदी के बीचों बीच फंस गए। ये हैं ताज़ा तस्वीरें जो आपको हम दिखा रहे हैं। Akhada में देखिए इन तस्वीरों को कि वो तावी नदी में पानी का बहाव बढ़ने से तीनों वहां से निकल नहीं सके और नदी के बीच बने बांध के गेट पर बैठ गए, क्योंकि इनके पास कोई और जरिया ही नहीं था कहीं से और निकलने का। पानी का बहाव देखिए कितना तेज और पानी की मात्रा देखिए, इतने उफान पर तावी नदी, लेकिन हेलीकॉप्टर की मदद से बाद में इन्हें निकाला गया। स्क्रीन के दाईं तरफ आप देख रहे हैं rescue operations की वो तस्वीरें जहां पर रेस्क्यू ऑफिसर्स ने हेलीकॉप्टर के जरिए वहां पर देखिए सीढ़ियां गिराई और उस लैडर से नीचे उतरकर इन दोनों को, एक्चुअली तीन हैं वहां पर, तीनों को बचा लिया। जान जोखिम में डालकर जो सुरक्षाकर्मी हैं जिन्होंने वहां हेलीकॉप्टर से नीचे उतरकर सीधा उस दीवार पर उतरकर इन लोगों को फिर से उस लैडर पर चढ़ाया और फिर सुरक्षा की ओर ले गए, सेफ्टी की ओर ले गए। मछली पकड़ने पहुंचे थे और देखिए पानी का उफान कितना है वहां दोनों तरफ। अगर ये दीवार नहीं होती तो क्या करते, ये कैसे बचाते अपनी जान।
ये देखिए सुरक्षाकर्मी किस तरह से रेंगते हुए उन सीढ़ियों से नीचे उतर रहे हैं और फिर उसके बाद उन मछुआरों को वहां पर मछली पकड़े पकड़ने पहुंचे। इन तीन लोगों को एक एक करके इनको उन्होंने उठाया और हेलीकॉप्टर से रेस्क्यू करके ले गए।
का दोबारा से एक बार इंतजार है कि कब आएंगे और इनको बचा के ले जाएंगे।
हम इस समय जम्मू तवी नदी पर हैं। आप देख सकते हैं यहाँ पर वायुसेना का एक हेलीकॉप्टर रेस्क्यू करने के लिए पहुंचा है। अचानक तवी नदी में सुबह पानी कम था, लेकिन अभी पानी अचानक बढ़ गया है और ये बाढ़ जो है इसमें कुछ लोग फंसे हुए हैं। दो लोग अगर आप देखें तो इस तरह बैठे हुए हैं, इनको भी निकाला जाएगा। लेकिन जहां पर अभी एयरफोर्स का हेलीकॉप्टर है वहां पर जो बिल्कुल ये जो किनारे बने हुए हैं इसके बीच कुछ लोग हैं, उनको निकालने की प्रक्रिया भी शुरू है। rescue operation वहां पर किया जा रहा है और उसके बाद वहां से लोगों को निकालने के बाद इन लोगों को भी निकाला जाएगा। हालांकि पहाड़ों पर जो लगातार बारिश हो रही थी उसके चलते मैदानी इलाकों में पानी आना शुरू हुआ था, लेकिन तवी नदी की अगर बात करें तो यहाँ पर सुबह पानी कम था, लेकिन अचानक पानी ज़्यादा आ गया, जिसके चलते कुछ लोग जो है वो इसमें फंसे हुए हैं और एयरफोर्स का हेलीकॉप्टर उनको निकाला। एक व्यक्ति जो है वो निकलने की कोशिश कर रहा है, लेकिन वो पानी में बह गया है। आप देख सकते हैं किस तरह से वो नीचे पानी में बहता हुआ जा रहा है। वो देखिए, बिल्कुल एक व्यक्ति जिसको निकालने की कोशिश थी वो पानी के भीतर वो उस तरफ वो हालांकि कोशिश कर रहा है वो निकलने की, लेकिन पानी के बीच फंस चुका है। और वहीं पर हेलीकॉप्टर जो है कुछ लोग जो है उनको निकालने के लिए था और इधर भी कुछ लोग फंसे हुए हैं। एक व्यक्ति आप देखिए पुल के पास जो है वो दूसरा व्यक्ति भी पानी के नीचे बहना शुरू हो गया है। एक व्यक्ति पहले ही चला गया, दूसरा उसके साथ नीचे की ओर जा रहा है।
जी हाँ, तावी नदी में अचानक से पानी का बहाव और पानी का स्तर बढ़ गया। देखिए ऊपर अगर आकाश की ओर देखें तो एकदम नीला आसमान है, धूप छाई हुई है, लेकिन पानी का उफान देखिए, क्योंकि जैसे संस्कृत में कहते हैं आकाशात पतितम तोयम यथा गच्छति सागरम, तो यानी पहाड़ों पर आकाश से बरसता हुआ पानी पहाड़ों से इकट्ठा होकर जमीन की ओर जाता है और अंततः जाकर महासागर यानी सागर में जाकर मिल जाता है। तो इसीलिए अगर आप देखें तो जितना पानी पहाड़ियों में इकट्ठा होकर कैचमेंट एरिया से बहकर नदियों में आकर जुड़ता है, अचानक ऊपरी हिस्सों में इतनी बारिश होने की वजह से भले ही जम्मू में मौसम साफ हो, पानी का स्तर बढ़ गया है और ये पानी उतरकर अब ज़मीन पर आएगा धीरे धीरे। अब पानी का जो स्तर है, कहा जा रहा है कि यमुना नदी में भी पानी का स्तर क्योंकि बराज खुलने की वजह से बढ़ जाएगा और दिल्ली के आसपास भी ऐसा ही सूरत हाल होगा। लेकिन अभी फिलहाल चलते हैं जम्मू में, ये तस्वीरें देख रहे हैं, ड्रामेटिक rescue operation हम देख रहे हैं। हमारे साथ पवन जुड़ रहे हैं फोन पर। पवन, अभी क्या है सूरत हाल? क्या इन तीन लोगों को जो कि वहां फंस गए थे, अगर वो सैंड बार वहां नहीं होता, वो दीवार नहीं होती, तो पता नहीं इनकी जान को क्या हो गया होता, पानी शायद अपने बहाव में इनको ले गया होता।
कितने घंटे फंसे हुए थे ये वहां पर?
हाँ बिल्कुल, यहाँ पर ये, ये लोग मछली पकड़ने वाले लोग हैं और पिछले लगभग अगर आप बात करें तो पिछले तीन चार घंटे से लोग पानी के बीच थे। अचानक जो तवी नदी का जलस्तर था वो बढ़ गया था, जिसके बाद पांच लोग जो थे वो तवी नदी के बीच फंस गए थे। तीन लोगों को एयरफोर्स के द्वारा रेस्क्यू करने की कोशिश की गई थी, जिसमें दो लोग पानी में बह गए थे जो नीचे जाकर किनारे पे लगे हैं। दोनों वो अभी सुरक्षित हैं, लेकिन एक व्यक्ति को एयरफोर्स ने रेस्क्यू कर लिया था। दो लोग अभी भी पानी के बीच फंसे हुए हैं और एयरफोर्स की तरफ से कोशिश की जा रही है कि उनको भी निकाला जाए, क्योंकि ये तवी का बैराज है, यहाँ पर एक नया पुल बनना था और उन्हीं पिलर के बीच ये लोग थे। और यहाँ पर अगर थोड़ी सी भी इनसे चूक हो जाए तो पानी इतना गहरा है जहाँ पर कि बच पाना मुश्किल हो जाएगा।
तो आप ये कह रहे हैं कि दो लोग पानी में, पानी के बहाव में बह भी निकल गए, बह गए थे, और कह रहे हैं कि आप वो सुरक्षित हैं, आगे जाकर उन्होंने वहां पर किनारे पर अपनी जान बचा ली।
हाँ
आपने अभी बताया।
हाँ बिल्कुल, दो लोग जो थे वो पानी में बह गए थे। जब कोशिश की गई थी निकालने की, वो दोनों लोग जो थे वो पानी, क्योंकि जब चॉपर यहाँ पर पहुंचा था एयरफोर्स का तो उसकी हवा का जो रुख था वो भी नीचे की ओर ज्यादा प्रेशर था और ऊपर से पानी ज्यादा होने के कारण दोनों घबरा गए थे और घबराकर ही उन्होंने दोनों ने पानी के बीच ही दोनों ने तैराकी करना शुरू कर दी और वो नीचे जाकर बिल्कुल तभी नीचे के लगभग पाँच सौ मीटर नीचे जाकर वो किनारे पे लगे हैं और दोनों लोग वो सुरक्षित हैं। एक व्यक्ति को एयरफोर्स ने रेस्क्यू कर लिया था अपने चापर में और दो लोग अभी भी पानी में फंसे हुए हैं।
तो ये दो जो अभी भी जो दीवार पर हैं, इनको भी रेस्क्यू करने की कोशिश की जा रही है। क्या हेलीकॉप्टर समर्थ है उनकी रक्षा करने में?
हाँ बिल्कुल बिल्कुल, हेलीकॉप्टर जो है वो एयरफोर्स का वो अभी एक चक्कर लगा कर गया है। वो इन्होंने निशानदेही कर ली है कि कहाँ से इनको रेस्क्यू करना है और अभी अगले राउंड में वो दोनों को यहाँ से रेस्क्यू कर लेगा। दोनों एक दीवार के ऊपर हैं, फिलहाल ये दोनों सुरक्षित हैं।
पर क्या कहा जा रहा है, अचानक तवी नदी में इतना पानी कहां से आ रहा है और ये बराज कब तक खुला रहेगा? क्योंकि जैसे ही अगर स्लूस गेट्स बंद होते हैं तो पानी का बहाव कम होगा और फिर इनको बचाया जा सकता है। क्या ये स्लूस गेट्स अब बंद होंगे?
नहीं नहीं अर्नब, यहाँ पर ये बता दूं मैं कि ये जो बैराज बना हुआ है ये न्यूली कंस्ट्रक्टेड है, अभी ये काम करना शुरू नहीं हुआ है। ये पिल्लर है, इसको बैराज पर तवी का नाम दिया गया है कि जहाँ से एक लेक बननी थी तवी नदी के ऊपर, ये उसी के लिए जहाँ पर बनाया गया था।
अच्छा,
ये अभी अंडर कंस्ट्रक्शन है, इसको ये खुला रहता है, इसमें पानी जो है वो पूरा बहकर नीचे की ओर जाता है। लगातार पिछले चार पांच दिनों से पहाड़ों पर ज्यादा बारिश हो रही थी और यही वजह है कि ऊपर से जब पहाड़ों पर ज्यादा बारिश होती है तो तवी नदी में जो बाढ़ है वो आ जाती है। और ये अचानक आज सुबह सुबह पानी का स्तर इतना ज्यादा नहीं था, लेकिन जब ये लोग मछली पकड़ने जहाँ पहुंचे हुए तो अचानक पानी का जलस्तर जो है, पानी का जो स्तर है वो बढ़ना शुरू हुआ कि दोनों लोग जहाँ, पांचों लोग जहाँ फंस गए थे।
हम्म बिल्कुल पवन, आप ये अब और तस्वीरें आई हैं, ताज़ा तस्वीरें यहाँ News18 India पर एक्सक्लूसिव है, आप देख रहे हैं। एक जहां पर सर, दाईं तरफ सुरक्षाकर्मी नीचे उतर कर उन लोगों की जान बचाने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन बाईं तरफ जो विजुअल है उस पर गौर करें। जैसा कि जब पवन ने बताया कि दो लोग घबरा कर कूद पड़े पानी में और तैर कर निकलने की कोशिश की और पाँच सौ मीटर करीब पानी उनको ले गया। ये देखिए तैर कर जाता हुआ है एक उनमें से एक व्यक्ति और पानी का बहाव उसे लिए जा रहा है, लेकिन कहा जा रहा है कि वो उस पिलर तक पहुंचने के पहुंचने में समर्थ हुआ। वहां पर अपने आप को रोक कर फिर सामने जो आपको किनारा दिख रहा है वहां पर उसने अपने आप को किनारे पर जाने में सक्षम हुआ और अपनी जान बचा ली। ये देखिए उस पिलर से भी आगे निकलता हुआ, ये देखिए दोनों व्यक्ति आपको दिख रहे हैं इस विजुअल, उस विजुअल में, एक थोड़ा आगे चल रहा है, एक उनके पीछे चल रहा है और ये दोनों उनके सर एक क्षण भर के लिए हमें दिखे थे और दोनों बच गए। पवन, आप कह रहे थे यही वो दो व्यक्ति हैं जो किनारे तक पहुंचने में समर्थ हुए, लेकिन कम से कम आधा किलोमीटर आगे तक पानी उनको ले गया बहाकर।
हाँ बिल्कुल, जो दो लोग जो जब एयरफोर्स का चापर उनको निकालने की कोशिश कर रहा था, उनके लिए सीढ़ी भी नीचे फेंकी गई थी और एक एयरफोर्स का जवान भी नीचे उनकी हेल्प के लिए उतरा था, लेकिन दोनों लोग इतने घबरा गए थे कि सीढ़ी पकड़ने से पहले ही वो पानी की तरफ उन्होंने कूद गए थे। दोनों दोनों तैर कर निकलते गए लगभग पाँच सौ मीटर नीचे जाकर वहां पर जो पानी जहां पर कम हुआ थोड़ा और वहां पर वो लोग दोनों किनारे पे लगे थे। दोनों वो अभी लोग सुरक्षित हैं, लेकिन अभी भी अगर हम बात करें तो तवी नदी के भीतर दो लोग जो है वो फंसे हुए हैं और उनको निकालने की कोशिश एयरफोर्स की तरफ से की जा रही है।
तो क्या ये लोग चार लोग थे या पांच लोग थे? आपने ये भी बताया कि इनमें से एक था जिसको कि सुरक्षाकर्मी थे जो ऊपर ले जाने में कामयाब रहे हेलीकॉप्टर में।
हाँ बिल्कुल, पांच लोग थे। जब पहला राउंड किया गया था, पहले राउंड में एक व्यक्ति को इन्होंने ऊपर खींच लिया था, जबकि दो लोग जो थे वो घबराकर उनसे जो सीढ़ी थी एयरफोर्स के चापर की, वो सीढ़ी को नहीं पकड़ पाए और वो बिल्कुल पानी की ढलान पर थे और नीचे पानी की ओर बह गए। दो लोग अभी भी फंसे हुए हैं, दो लोग बहकर पार चले गए हैं और एक व्यक्ति को रेस्क्यू कर लिया गया था। दो लोगों को निकालने की पूरी कोशिश जो है वो एयरफोर्स की तरफ से अभी भी की जा रही है।
अब अब ये जो तस्वीरें हैं इनमें हम देख रहे हैं कि पहले जो पानी का स्तर था वो ऊपर तक था। आप देखें दीवार जहां तक गिली है वहां तक पानी का स्तर बढ़ बढ़ गया था, फिर वो नीचे उतरा। अब बताया जा रहा है कि वो पानी का स्तर फिर से ऊपर उठ गया है। पवन, क्या है सही है?
बिल्कुल, देखिए, क्योंकि तवी नदी में जितना भी पहाड़ों में छोटे नदी नाले हैं, जब वहां पर बारिश होती है तो लगभग दो दर्जन से ज्यादा नदी नाले ऐसे छोटे हैं जिनका पानी तवी नदी में आके गिरता है। सुबह पानी थोड़ा ज्यादा हुआ था, जब ये लोग फंसे थे उसके बाद पानी कम हुआ था, लेकिन अभी फिर पानी बढ़ना शुरू हो गया है। अगर जो पिलर है उनकी तरफ देखा जाए तो पहले जो निशान थे अब पानी फिर वापस उन निशानों की तरफ पहुंचना शुरू हो गया है। जैसे जैसे और ज्यादा समय निकलता जाएगा तो ऊपर के जितने नदी नाले छोटे होंगे और वो ज्यादा से ज्यादा जो है वो तवी में आके गिरेंगे और सारा पानी इकट्ठा जम्मू शहर की तरफ तवी की तरफ आता है और अगले एक दो घंटे में पानी का जलस्तर और ज्यादा जो तवी तवी का जलस्तर और बढ़ सकता है।
जी अब अब ये जो रेस्क्यू विजुअल्स है उस पर ज़रा हम नज़र डालते हैं, थोड़ा गौर फरमाते हैं। ये जो आर्मी के जवान हैं ये अपनी जान जोखिम में डालकर उन लैडर से सरकते हुए नीचे तक पहुंच रहे हैं। अब हेलीकॉप्टर जो है एक स्तर से ज़्यादा नीचे नहीं आ सकता क्योंकि उसको अपना बैलेंस अगर मेंटेन करना, और वहाँ पर हवा भी चल रही है और नदी के बीचों बीच हवा थोड़ी ज़्यादा चलती है, और जिससे कि अपना बैलेंस बनाकर रखना, लैडर को एकदम सीधा रखना और हेलीकॉप्टर को स्टडी रखना बहुत मुश्किल है। और शायद इसी वजह से ऐसा हो सकता है कि जवान उन तक पहुंचा हो। पहले जो दो थे जो तैर कर अभी आपके बाईं तरफ हैं, स्क्रीन्स में आप देख रहे हैं, वो तैर कर पहुंच गए क्योंकि वो उन्होंने लैडर पकड़ने की कोशिश की, शायद अपने अपना बैलेंस उनका बिगड़ गया, पकड़ नहीं पाए इसको लैडर को और पानी में गिर गए। लेकिन हम ये ये मान ले कि आ, कि एक एक मिरेकल ही है कि इस पानी के बहाव में, इस तेज़ बहाव में भी वो अपनी जान बचा सके। आधा किलोमीटर तक पानी उनको ले गया बहाकर, लेकिन वो तैर कर, क्योंकि मछली पकड़ने वाले हैं तो उनको तैरना आता है और अपने आप को वो सक्षम थे, अपनी जान बचा सके, किनारे तक पहुंच गए। लेकिन दाईं तरफ जो ये विजुअल्स हैं ये वो आर्मी जवान हैं, सुरक्षाकर्मी हैं, जो कि नीचे तक अपनी जान जोखिम में डालकर कम से कम सत्तर अस्सी फुट हवा में या सौ फुट से ऊपर हवा में उस लैडर से रेंगते हुए नीचे आए और और लोगों को बचाने की कोशिश कर रहे हैं। अब क्या प्लान है पवन, आप वहां पर हैं, आप देख रहे हैं उन तस्वीरों को, आप क्या वहां पर प्लान है, कैसे उन बाकी दोनों को बचाया जाएगा? क्योंकि हवा का बहाव, हवा काफी तेज है कहा जा रहा है, आसमान साफ है लेकिन नीचे पानी का बहाव बहुत तेज और हवा भी बहुत तेज, जिससे कि एक बैलेंस बना के रखना और उस रोप को और उस लैडर को स्टेडी रखने में बहुत दिक्कत जा रही है।
हाँ बिल्कुल, अभी एयरफोर्स का जो चापर था उसने दो राउंड यहाँ तवी नदी के जिन जहाँ पर ये दो लोग दोनों फंसे हुए हैं उस इलाके के कर लिए हैं और अभी वो वापस बेस की तरफ निकला है और माना जा रहा है कि अगले दस पंद्रह मिनट में जब दोबारा वापस आएगा तो इन दोनों लोगों को निकालने की कोशिश होगी, क्योंकि जिस जगह पर ये दोनों लोग हैं ये बिल्कुल अगर आप तस्वीरें देखें तो पानी के मध्य में हैं। जो पिलर हैं उनसे लगभग तीस मीटर नीचे आके जो दीवार है वहां पर ये बैठे हुए हैं और यहाँ पर पानी बहुत गहरा है, ऊपर से हवा का प्रेशर भी इस इलाके में बहुत ज्यादा होता है। तो हेली जो हेली जब इनका चॉपर जो एयरफोर्स का इनको निकालने के लिए आएगा तो उसको एक जगह पे स्टिल रहने में दिक्कत काफी थोड़ी ज्यादा होती है। हालांकि वो दो राउंड लगाकर निकला है और हो सकता है कि अगले दस मिनट तक, जैसा कि मौके पर जो प्रशासनिक अधिकारी हैं उन्होंने बताया कि इनको अगले दस पंद्रह मिनट में एक और प्रयास एयरफोर्स की ओर से किया जाएगा और दोनों को सुरक्षित बाहर निकाल लिया जाएगा। हालांकि जिस जगह पर ये दोनों लोग बैठे हुए हैं वो दीवार भी काफी ऊंची है, हालांकि पानी जो है उससे बहुत नीचे अभी है, लेकिन पानी बढ़ सकता है। इस तरह से पानी बढ़ रहा है तभी का, और लगता है कि अगले एक दो घंटे में और ज्यादा पानी आ सकता है, जिससे काफी दिक्कत होगी।
उस उस दीवार पर पानी की जो पानी का जो निशान है उससे लग रहा था कि वो पानी का स्तर बीच में थोड़ा कम हुआ है, क्या अभी और और घटता हुआ दिख रहा है कि वो पानी का स्तर आपको बढ़ता हुआ दिख रहा है पवन?
नहीं, पानी अभी बढ़ रहा है। पहले पानी बहुत ज्यादा था सुबह, फिर पानी कम हुआ था और जब रेस्क्यू करना शुरू हुए थे उस समय भी पानी जो था वो थोड़ा कम था, लेकिन अभी अचानक जो दो लोग फंसे हैं उनके पास से पानी का जो पहले निशान थे पिलर के पास, पानी उनके ऊपर जाना शुरू हो गया है। अभी जो तवी का जलस्तर है वो काफी बढ़ता जा रहा है, क्योंकि ऊपर जितने भी जितनी तेज बारिश ऊपर पहाड़ों में हुई और वहां से जितना पानी छोटे नदी नालों का था वो इस तवी नदी में आकर समा गया है, जिसके चलते अब पानी जो है वो अभी देखिए एयरफोर्स का चॉपर जो है वो दोबारा इन लोगों को रेस्क्यू करने के लिए पहुंचा है, तवी नदी के ऊपर पहुंच चुका है और अगले पांच सात मिनट में इन दोनों लोगों को रेस्क्यू कर लिया जाएगा।
जी हाँ, तो क्या क्या अभी क्या हेलीकॉप्टर स्टडी है? क्या आपको लग रहा है कि वो जो लैडर अभी जो उन्होंने गिराया है क्या वो अभी भी बहुत तेजी से हिल रहा है? कैसा है इन दोनों, ये जो दो व्यक्ति वहां फंसे हुए हैं क्या वो ठीक हैं और क्या वो आ, क्या उन्हों उनकी क्या परिस्थिति है, क्योंकि कितने घंटों से वो वहां फंसे हुए हैं?
आज जिनको जहां पर हेलीकॉप्टर दोबारा से जो इनको निकालने के लिए चापर पहुंचा एयरफोर्स का, वो बिल्कुल एक प्लेन थोड़ा सा इलाका है जहां से इनको रेस्क्यू करने में कोई दिक्कत ज्यादा नहीं होगी। अभी वो पहुंच चुका है और जो लोग फंसे हुए हैं उनको निकालने का प्रक्रिया पूरी शुरू हो चुकी है और अगले एक दो मिनट में इन लोगों को निकाल लिया जाएगा।
आपको अच्छा ठीक है, तो ये ये कितने घंटों से फंसे हुए हैं वहां पर, कुछ अंदाजा है आपको?
आज देखिए अभी लगभग अगर हम बात करें तो पिछले तीन तीन चार घंटे से ये लोग, हालांकि ये लोग सुबह से मछली पकड़ने आए थे और पानी बाद में बढ़ना शुरू हुआ है। और अगर हम बात करें तो जब से पानी बढ़ा है उसके बीच बसने से लगभग दो से ढाई घंटे हो चुके हैं अभी तक।
दो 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 से ढाई घंटे ये लोग फंसे हुए हैं और ये rescue operation ये तीसरा चक्कर लगा रहा है हेलीकॉप्टर। ये जो आपके स्क्रीन पर जो दाईं तरफ हैं वो बिल्कुल लाइव विजुअल्स हैं। पवन, आप जो बता रहे थे कि हेलीकॉप्टर अब थोड़ा सा स्टेडी लग रहा है और सीधा उसके ऊपर है, क्या आपको क्या आपकी बार हेलीकॉप्टर थोड़ा और नीचे है, उस बराज के उस दीवार के थोड़ा और पास है? क्योंकि पिछली बार हमने तस्वीरें देखी तो हेलीकॉप्टर काफी ऊपर था, हाइट पर बनाया रखा था। क्या अभी भी उसी उसी हाइट पर है कि थोड़ा सा और नीचे की तरफ आया है हेलीकॉप्टर? क्योंकि हम देख रहे हैं कि हवा अभी भी तेज है जहां पर हेलीकॉप्टर है, थोड़ा सा हिलता हुआ दिख रहा है हेलीकॉप्टर। पवन,
और rescue operation शुरू हो चुका है, लेकिन आवाज सुनाई नहीं दे रही है क्योंकि बहुत ज्यादा आवाज जो है वो चापर की इस तरफ आ रही है।
हमें आपकी आवाज आ रही है पवन, आप बताते रहिए।
एयरफोर्स का rescue operation स्टार्ट हो चुका है इन लोगों को निकालने के लिए।
पवन, हमें आपकी आवाज आ रही है, आप बताते रहिए क्या देख रहे हैं आप वहां पर।
हाँ बिल्कुल, एयरफोर्स का जहाज जो है वो पहुंच चुका है इन दो जो लोग फंसे हुए थे उनको निकालने के लिए। और ऊपर से जो एयरफोर्स के जवान है उन्होंने सीढ़ियां नीचे फेंकना शुरू कर दी हैं। जो दो लोग हैं इन लोगों को निकालने की पूरी तैयारी। हालांकि अगर आप देखें तस्वीरों में तो प्रेशर बहुत ज्यादा है, ऊपर से जो है उसका जो विंग्स है उनका प्रेशर बहुत नीचे की तरफ आ रहा है और नीचे पानी बहुत काफी तेज पानी का बहाव भी है और वहां से भी हवा का प्रेशर इन दोनों व्यक्तियों पर पड़ रहा है। और अभी हेलीकॉप्टर नीचे की तरफ और पीछे जो उनके जवान है वो आने की कोशिश कर रहे हैं। इन दोनों लोगों को निकालने की पूरी तैयारी एयरफोर्स की तरफ से की जा रही है।
क्योंकि पिछले कई दिनों से पहाड़ों पे बारिश हो रही थी और पिछले दो दिन से ज्यादा बारिश हुई थी। अब एयरफोर्स का जवान जो है वो रस्सी के सहारे नीचे पहुंच रहा है और यहाँ पर जो दो लोग फंसे हैं उनको निकालने के लिए रस्सी उन्होंने नीचे की तरफ फेंक दी है। अभी आस्था से इन दोनों लोगों को एक एक करके यहाँ से रेस्क्यू किया जाएगा, क्योंकि ऊपर से जो प्रेशर है वो बहुत ज्यादा है हवा का और नीचे पानी का बहाव भी है। तो जो दोनों लोग जो फंसे हुए हैं इस समय काफी डरे हुए बैठे हुए हैं और इनको निकालने की पूरी तैयारी एयरफोर्स ने की है, तो काम शुरू हो चुका है।
तो यानी अब की बार सीढ़ियों का इस्तेमाल नहीं किया जा रहा है, विंच का इस्तेमाल किया जा रहा है। तो यानी जो सुरक्षाकर्मी है उसने अपने आप को उस उस विंच से, रस्सी से अपने आप को बांध लिया है और उसमें एक सैडल होगा, तो जब वो सीधा उस उस दीवार पर लैंड करने की कोशिश करेगा ये सुरक्षाकर्मी, हेलीकॉप्टर को स्टडी रखा जाएगा। आप देखिए हवा का रुझान देखिए कि आपके पास जो कैमरा के निकटतम जो आपके साथ ये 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 जो आपको ये सलाखें दिख रही हैं, ये जो ये भी हिल रही हैं, इतनी हवा चल रही है वहां पर। और तो आप सोच सकते हैं कि हेलीकॉप्टर खुद अपने आप को स्टेडी रखने में कितनी दिक्कत हो रही है। फिर भी ये सुरक्षाकर्मी जो है एक विंच के जरिए नीचे उतरेगा धीरे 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 करके और सीधा एकदम उस उस पतली सी दीवार पर अपने आप को लैंड करने की कोशिश करेगा और फिर एक एक कर कर, तो इसको कम से कम ऐसे दो चक्कर काटने पड़ेंगे। पहले चक्कर में वो उतरेगा और फिर एक व्यक्ति को वहां पर उसको सैडल करेगा, इसमें से बांध देगा इस रस्सी से, और फिर हेलीकॉप्टर के ऊपर वहां पर कर्मी बैठे होंगे जो विंच को शुरू करेंगे और ये उसको विंच अप किया जाएगा एक एक करके इनको, इन लोगों को जो वहां कम से कम तीन साढ़े तीन घंटे से वहां पर फंसे हुए हैं। पवन अभी भी हमारे साथ लाइव हैं, फोन पर हैं, लेकिन आप समझ सकते हैं कि जितने जहां से हमें ये कैमरा के दृश्य आ रहे हैं, पवन वहीं बगल में ही खड़े हैं, तो हेलीकॉप्टर की आवाज़ काफ़ी तेज़ होगी। और अब की बार लैडर का इस्तेमाल नहीं किया जा रहा है, विंच का इस्तेमाल किया जा रहा है पवन। और इस विंच के जरिए वो वो सुरक्षाकर्मी अगर ठीक तरीके से और सक्सेसफुली देखिए पिन पॉइंट उसी पर लैंड करना होगा, उसको उसी उसी दीवार पर लैंड करना होगा। एक बार अगर वो दीवार पर लैंड करे तो फिर उसके बाद देखिए पहुंच गया दीवार के एकदम निकटतम पहुंच गया। उसके बाद फिर इनको कहा जाएगा कि आप पास आइए हमारे और फिर आ जाइए। ये दो लोग एकदम घबराए हुए हैं, वहां पर बीच में बैठे हुए हैं और ऐसा प्रतीत हो रहा है कि वो बस इंतजार में है कि कब उनको बचाया जाएगा। अब उनके पास थोड़ा सा सामान है, शायद वो मछली पकड़ने के नेट्स हैं और कुछ चीज़ों को लेकर वो वहां बैठे हुए हैं। हेलीकॉप्टर की हवा है तेज, पानी का बहाव है तेज, और वहां पर आप दाईं तरफ अगर देखें, थोड़ा सा अगर हम पैन राइट करेंगे तो हमको दिखेगा कि वो जवान जो है, सुरक्षाकर्मी जो है, ऑलमोस्ट वहां पर उतर गया है।
ये विंच अप होने के बाद फिर से लग रहा है, ऐसा लग रहा है कि वापस वो ऊपर चला गया, अभी वापस नीचे आएगा, क्योंकि ये पानी के बहाव की वजह से, पानी के और हवा की वजह से इसको कंट्रोल कर पाना और प्रिसीजन उस उस पतली सी इस पर लैंड कर पाना आसान नहीं होगा। ऐसा ऐसा लग रहा है कि उन दो लोगों को एकदम कैमरा वन पर अगर आप देखें तो वो एकदम एक कोने में थे, उनको दीवार के इस किनारे पे आने को कहा गया ताकि जो हेलीकॉप्टर से सुरक्षाकर्मी हैं वो दूसरे कोने पर लैंड करने की कोशिश करे।
प्रयास किया गया था जो एयरफोर्स का जवान नीचे आया था दोनों लोगों को रेस्क्यू करने के लिए, लेकिन जो जो इसकी जो रस्सी थी वो उसकी नॉट जो थी वो सही खोल नहीं पाई है। दोबारा वापस जो है जो चापर है एयरफोर्स का वो वापस उतरा है।
ये देखिए फिर से विंच डाउन करते हुए, फिर से एक एफर्ट लगाते हुए सुरक्षाकर्मी अपनी जान जोखिम में डालकर जैसे जैसे वो नीचे उतर रहे हैं वैसे वैसे वो रस्सी को खोल रहे हैं ताकि वो अपने आप को नीचे ले जा सकें। ये विंच डाउन का तरीका होता है, धीरे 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 अपने आप को लेते नीचे लेकर आएंगे और कोशिश करेंगे। अब देखिए बिजली के टावर से भी नीचे और ये बराज के लेवल तक आ गए हैं। अब धीरे धीरे वो कोशिश करेंगे कि वो लैंड करें। अब ये पिछले हिस्से में जाकर उन्होंने लैंड किया है। अब देखना पड़ेगा कि क्या वहां से कोई रास्ता है, कोई उस उस दीवार तक पहुंचने का कोई रास्ता है जिससे कि वो वहां पर पहुंच पाएं। अब ये हेलीकॉप्टर भी बहुत नीचे आया है अब की बार। लेवल का अगर देखें तो पिछली बार काफ़ी ऊपर ऊपरी स्तर पर था, अभी थोड़ा सा नीचे उतर कर आया है हेलीकॉप्टर। विजुअल्स उतने साफ नहीं है कि वो सुरक्षाकर्मी जो है कहां पर लैंड कर पाया, क्योंकि अगर उसे लैंड करना है तो बिल्कुल उस पतली दीवार पर लैंड करना होगा और वहां से उन लोगों को लेकर जाना होगा। पवन, क्या कुछ और लोग उस तरफ फंसे हैं?
हाँ देखिए, जो पूरा तवी का जो न्यू बैराज जो बन रहा है वहां पर दो लोग दीवार के साथ फंसे हुए हैं। उस तरफ जो पहले तीन लोग थे उनमें से एक को रेस्क्यू कर दिया गया है और दो लोग जो थे वो पानी में बहने का पानी में बह गए थे जो नीचे जाकर लगे हैं। लेकिन यहाँ पर जो एक एयरफोर्स के जवान की ओर से प्रयास किया गया था इनको निकालने का, लेकिन वो जो विंग से जो रस्सी थी उसकी नॉट जो थी वो अचानक जब दीवार के पास पहुंचने वाला था तो नहीं खुल पाई थी।
हाँ
अब जो है वो दूसरी तरफ गया है बैराज की उस साइड पे वो जवान जो है वो नीचे उतरा है और हो सकता है वहां पर जो विंच में जो रस्सी में जो प्रॉब्लम आ रही थी उसको वो ठीक करेगा। उसके बाद फिर से अटेम्प्ट किया जाएगा इन दो लोगों को निकालने के लिए, क्योंकि उसको लैंड करवाना वो, वो सूखा इलाका है जिस इलाके में अभी अगर आप देखें तो चापर वहां पर स्टिल है और वहीं से वो वो जो टेक्निकल प्रॉब्लम आ रही थी उसको ठीक किया जा रहा है।
जी हाँ, क्योंकि हाँ
उसके बाद एक दोबारा से अटेम्प्ट किया जाएगा इन लोगों को निकालने के लिए, फिर से जवान जो है वो वहां से वापस इस तरफ आएंगे।
जी क्योंकि मैंने देखा कि वो जवान जो है दीवार से करीब सिर्फ दस फीट दूर था, फिर अचानक हेलीकॉप्टर और विंच ऊपर चले गए और और फिर वो रस्सी को खोलने की कोशिश कर रहा था। तो क्या उस तरफ जहां पर अभी हेलीकॉप्टर है इतने नीचे तक आया है, अगर उस तरफ बराज के हेलीकॉप्टर इस लेवल तक आ सकता है तो ऐसा क्यों है कि जब वो दीवार पर दीवार के पास आने की कोशिश करता है तो हेलीकॉप्टर अपने आप ऊपर चला जाता है? क्या क्या हवा का बहाव वहां पर बहुत आ, आ, अलग है? क्योंकि डिस्टेंस जो है कम से कम सिर्फ कम से कम आ, आप देखें तो कम से कम सत्तर से अस्सी मीटर से ज्यादा नहीं होगा। चार पिलर हैं बराज के छोड़कर जहां पर हेलीकॉप्टर इतना नीचे आ गया, लेकिन जहां पर ये दो लोग फंसे हैं वहां पर हेलीकॉप्टर ज्यादा नीचे नहीं आ पा रहा।
देखिए, यहाँ पर पानी बहुत गहरा है और जितनी ऊंचाई से पिलर के पास से पानी नीचे आ रहा है और उसका प्रेशर भी है और ऊपर से हवा यहाँ पर बहुत ज्यादा तेज हो जाती है जहाँ पर पानी गहरा होता है, और खास करके क्योंकि पिलर के साथ हवा टकराकर तेजी का जो उसका पानी का बहाव भी तेज हो जाता है।
हम्म
यही वजह है कि हेलीकॉप्टर यहाँ पर बहुत नीचे नहीं आ पा रहा है। यहाँ पर इस समय आप देख रहे हैं वहां पर वो सूखा इलाका है, दूसरा जो तवी का सेकंड जो एज है वहां पर है, वहां पर जो टेक्निकल प्रॉब्लम थी उसको ठीक करने का प्रयास उस इलाके में किया जा रहा है और वहीं से जब दोबारा से वो प्रॉब्लम ठीक होगी तो इन दो लोगों को निकालने का प्रयास फिर से होगा।
हाँ
और यहाँ पर आप देखें इस समय जो हेलीकॉप्टर है उसके सिर्फ आपको विंग्स दिखाई देंगे, वो पिलर के बिल्कुल पीछे जा चुका है।
जी,
लेकिन इस इलाके में जब दोबारा इसी एज पे आएगा तो जहाँ पर उसको काफी ऊपर रहना पड़ेगा, क्योंकि नीचे एक तो पानी का बहाव जो है वो तेज है, जहाँ हवा का प्रेशर भी बढ़ रहा है ऊपर से भी और नीचे पानी, क्योंकि ऊंचाई से पानी नीचे गिर के उसके ऊपर जो भाप निकली है वहां से पानी तेज होगा।
जी,
अभी ये वापस फिर जहाज जो है वो वहां से उठ चुका है इस तरफ आने के लिए और एक और अटेम्प्ट इन लोगों को निकालने का किया जाएगा।
ये हेलीकॉप्टर चालक जो है उसकी भी दाद देनी पड़ेगी कि कितने आराम से इसको बड़े ध्यान से कंट्रोल करके वो हेलीकॉप्टर को वहां संभाल रहे हैं, क्योंकि पानी का जो हवा का जो करंट है, जैसे पानी का बहाव है वैसे ही हवा का करंट भी बदल सकता है और तावी नदी जिस तरह से उफान पर है कोई आसान काम नहीं है। और दोनों लोग काफी, हेलीकॉप्टर का जो चालक है, जो सुरक्षाकर्मी है, सब अपनी जान जोखिम में डालकर इन दो लोगों की जान बचाने की कोशिश कर रहे हैं। आप देखिए हेलीकॉप्टर साइडवेज आने की कोशिश कर रहा है फिर से, और अब की बार उसका लेवल काफी पास है, पिछली बार से काफी निकट है और थोड़ा नीचे है। आप देखिए साइडवेज अप्रोच कर रहा है फिर उसी दीवार पर, और फिर से एक लैंडिंग का अटेम्प्ट होगा पवन, विंचिंग का अटेम्प्ट होगा फिर से। सुरक्षाकर्मी कभी किसी भी वक्त अब वहां से निकल सकते हैं, उस हेलीकॉप्टर से वापस उसी दीवार पर लैंड का उतरने की कोशिश कर सकते हैं। पवन, आपको मेरी आवाज आ रही है? चलिए पवन से जुड़ने की कोशिश करेंगे फोन लाइंस और और उनको शायद हमारी आवाज ना पहुंचे, क्योंकि हेलीकॉप्टर के रोटर्स की आवाज उस वक्त इतनी उधर इतनी ज्यादा होगी कि उन्हें और भी और कुछ नहीं सुनाई देगा। अब इन इसी इसी तरफ से अगर हम देखेंगे ध्यान से, अगर इन्हीं विजुअल्स पर रहें तो आप देखेंगे थोड़ी देर में वहां से फिर से सुरक्षाकर्मी अटेम्प्ट करेगा, रस्सी खोल के धीरे धीरे विंचिंग करने की कोशिश करेगा, विंच करके धीरे धीरे नीचे उतरने की कोशिश करेगा। और अब की बार हम ये उम्मीद करते हैं कि पिछली बार जो असफल रहे, दस फुट की ऊंचाई से फिर से अपने आप को ऊपर खींचना पड़ा, अब की बार थोड़े और स्टेडी होंगे। इस बार अगर आप देखें तो हेलीकॉप्टर और नीचे आया है, तो ऐसा लग रहा है कि जो विंड करंट्स हैं, हवा का बहाव है, थोड़ा कम हो गया है, जिसकी वजह से हेलीकॉप्टर थोड़ा सा और नीचे उतर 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 पा रहा है। और अगर इस लेवल से जल्द से जल्द कम से कम तीस से चालीस सेकंड के अंदर वो अगर नीचे विंच डाउन करने की कोशिश करेंगे तो एक मिनट के अंदर अंदर पहुंच जाएंगे। ये देखिए सुरक्षाकर्मी के विजुअल्स। अब देखिए फिर से अपने आप को उन्होंने सैडल अप कर लिया है, हार्नेस कर लिया है। वो पीछे देखिए आप सीढ़ी देख रहे हैं, लैडर देख रहे हैं, आपकी बार लैडर का इस्तेमाल नहीं हो रहा। ये देखिए विंच डाउन कर रहे हैं अपने आप को हार्नेस लगाकर और रस्सी के सहारे नीचे अपने आप को विंच डाउन कर रहे हैं और तेजी से वो अपने आप को विंच डाउन करते हुए, और जैसे ही वो पानी के लेवल तक आते हैं तब आप देखिए हवा का बहाव ज़्यादा तेज होने लगता है। देखिए जिस तरह से पानी गिर रहा है और अब की बार देखिए सफल तरीके से सफलता प्राप्त की है उन्होंने। थोड़ा सा थोड़ा सा दीवार के पार है, देखिए पैर पैर एकदम उन्होंने चौड़े कर कर अपने आप को पहुंचा लिया वहां तक, उधर तक पहुंच गए। अब धीरे धीरे अब वो वहां से ये कहकर एक एक करके उनको आगे बढ़ाएंगे, उनसे कहेंगे कि सामने आए। वो जो दो लोग वहां बैठे हुए हैं उनसे कहा जाएगा अभी आप उठ के आइए, हमारी तरफ आइए और फिर हम आपकी रक्षा करेंगे, हम आपको यहाँ से सुरक्षा की ओर ले जाएंगे, किनारे तक ले जाएंगे। अब ये रस्सी उसने खोली, हार्नेस खोला। अब देखिए उसको सिग्नल कर रहा है कि हेलीकॉप्टर को ऊपर चला जाए थोड़ा, और वो वो इशारा कर रहा है कि आप खोल दीजिए, ऊपर चले जाइए, थोड़ा सा हाइट गेन कीजिए। अब धीरे धीरे हाइट गेन किया, हेलीकॉप्टर को कहा थोड़ा सा आप हाइट गेन कीजिए। अब वो चलता हुआ और जा रहा है इनके पास और इनको कहा गया है कि जहां आप बैठे हैं वहीं बैठिए, आप उठिए मत अपनी जगह से, क्योंकि हवा का बहाव इतना तेज़ है, ये लोग घबराए हुए हैं। अब इनको अब धीरे धीरे देखिए बहुत ही ड्रामेटिक विजुअल्स हैं, ये लाइव तस्वीरें आपको आ रही हैं, ये लाइव rescue operations आपको हम यहाँ दिखा रहे हैं News18 India पर Akhada में। अब देखिए अपने अपने कपड़े संभालिए, आप पेपर्स जो कुछ है आपके पास। अब धीरे धीरे वो पहले वो येलो कलर का है, वो हार्नेस है, सेफ्टी हार्नेस है, इसको हार्नेस उससे कहेगा, एक एक करके उनको कहेगा कि आप अपने हाथ में डालिए। हाँ पवन, पवन अगर आप हैं हमारे साथ, अब जरा एक्सप्लेन कीजिए, बहुत ही ड्रामेटिक हैं ये विजुअल्स। एक पैर लगाकर फिर दूसरा पैर उससे कहेंगे कि लगाए और उसको ठीक से हार्नेस किया जाएगा। जिस तरह से सुरक्षाकर्मी ने अपने आप को हार्नेस किया था वैसे ही इनको हार्नेस किया जाएगा। पवन, आपको मेरी आवाज आ रही है? पवन का ऑडियो लाइन इतना क्लियर नहीं है, फिर से हम कोशिश करेंगे उनसे राब्ता करने की, क्योंकि वहां पर हेलीकॉप्टर का शोर इतना ज्यादा होगा कि लाइंस भी डिसरप्ट हो सकती हैं, ऑडियो ठीक से सुनाई नहीं देगा। अब देखिए ये दोनों फिर भी बहुत काम लग रहे हैं, ज़्यादा एक ही जगह पर बैठे थे, अपनी जगह से हिले नहीं। इनको कहा गया था हम आपकी तरफ आएंगे, आप हमारी तरफ मत आइए, अपनी जान और जोखिम में मत डालिए। ये देखिए कर दिया गया है उसको हार्नेस, अपने दोनों पैरों को आ, उसने पहले उन हार्नेस पे लगाया, फिर दोनों हाथों को लगाया, अब कंधे के बल पर और पूरे बैक को उसकी पूरी तरह से हार्नेस हो चुका है। अब दूसरा हार्नेस लिया जाएगा। ये देखिए दूसरा हार्नेस निकाला सुरक्षाकर्मी ने। तो दोनों को एक साथ रेस्क्यू करने की बात है, तो अटेम्प्ट बार बार नहीं किया जाएगा। एक अटेम्प्ट हो गया, हेलीकॉप्टर अभी भी स्थिर है। अब धीरे धीरे अब ये दूसरा हार्नेस उस पर लगाया जाएगा, उसको बताएंगे कि देखिए ये पहला अपना दाया बायां पैर डालेगा, फिर ये देखिए बायां पैर और फिर दाएं पैर से उसको डाला जाएगा। दोनों पैरों से उसको पहले हार्नेस किया जाएगा। ये खड़ा हो गया व्यक्ति, ये दूसरा पैर डाला उसने, और अब हाथों से, दोनों हाथों में इसको लगाएगा और ये इस तरह से अपने आप को हार्नेस किया। पूरी तरह से उसका बदन अब इस हार्नेस में आ गया है। अब इसको टाइट किया जाएगा एकदम और सेंटर में वहां पे कैराबाइनर होगा जिससे कि इसको लॉक किया जाएगा। एक बार ये अगर कैराबाइनर से अपने आप को लॉक कर लेंगे, दोनों सुरक्षाकर्मी से जुड़े होंगे और सुरक्षाकर्मी का जो मेन लिंक है रस्सी के साथ लगेगा और फिर इनको तीनों को एक साथ, उम्मीद ये की जा रही है कि तीनों को एक साथ फिर अब इनको लिफ्ट किया जाएगा। अब ये दोनों व्यक्ति इनको उठाकर धीरे धीरे इनको टाइट किया है, हार्नेस को टाइट किया, एकदम सख्त किया ताकि कहीं से वो फिसल कर इनका शरीर जब ये ऊपर उठाया जाए तो फिसले ना और ये एकदम सुरक्षित रहें। अब इनसे कहा गया कि अपना जो भी सामान है उसको छोड़ दीजिए। अब देखिए तीनों साथ में खड़े होंगे, वो रस्सी आएगी। अब इन दोनों रस्सी, इन दोनों के जो कैराबाइनर्स हैं, लिंक्स हैं, इसको सुरक्षाकर्मी अपने साथ जोड़ेगा। अभी इनको कहा गया है बैठो, सुरक्षाकर्मी अभी अपने लिंक्स को टाइट करेगा, अपने आप को सब चेक करेगा। उसके बाद हेलीकॉप्टर को कहा जाएगा कि आप रस्सी नीचे कीजिए। ये है ड्रामेटिक rescue operation, आप लाइव देख रहे हैं। पवन शर्मा और विजय की मैं दाद दूंगा कि ये तस्वीरें जो हैं हमारे व्यूअर्स तक लाइव पहुंचा रहे हैं। पवन शर्मा से हम बात करने की कोशिश करेंगे। ये देखिए दोनों व्यक्ति थोड़े से सहमे हुए हैं, लेकिन वो पूरी तरह से जो सुरक्षाकर्मी हैं उनकी उनकी मदद करते हुए, उनकी एक एक इंस्ट्रक्शंस, उनकी एक एक बात को समझते हुए। और ये देखिए उनसे कहा जा रहा है कि आपका जो सामान है, उनके पास एक पाउच होगा, एक गो बैग होगा, उस बैग में डलवा कर फिर उसको अपनी तरफ, ये देखिए ये उनके सामान को भी वो अपने शरीर में जो लिंक्स हैं वो कैराबाइनर्स की, की मदद से और बाकी लिंक्स की वजह से अपने आप को उसमें लटका दिया। उन्होंने उनके सामान को भी डाल दिया और कहा कि ये देखिए ये बैग है, इस बैग में अपने बाकी सामान को डाल लीजिए। अगर आप देखें तो जो व्यक्ति एकदम स्क्रीन के दाईं तरफ बैठा है उसने अपने सारे सामान को एक बैग में डालकर उसको बंद कर दिया है, अब उसको सील कर दिया। आप कहा है कि आप इसको आप पकड़ के रखिए, मैं आपको पकड़ूंगा और ये रस्सी जो है हम सबको जोड़ देगी एक साथ और फिर हेलीकॉप्टर हमको वापस लिफ्ट अप विंच के जरिए वापस उठा लेगा। अब आप हेलीकॉप्टर के रोटर्स की आवाज़ सुन सकते हैं, यानी हेलीकॉप्टर अब और नज़दीक आ रहा है। धीरे धीरे अब सुरक्षाकर्मी बड़ा एकदम शांत होकर इशारा करते हुए कि आप आइए, इन दोनों व्यक्तियों से कहा कि आप अपनी जगह बैठे रहिए, आप हिलिए मत, आप उठिए मत, आप अपनी जगह बैठिए, दीवार को पकड़कर सुरक्षित बैठे रहिए, आपको हार्नेस लगा दिया जा चुका है, आप एकदम सुरक्षित हैं, आपको कुछ नहीं होगा। अब अब ये देखिए हेलीकॉप्टर से अब वो इशारा कर रहा है कि हेलीकॉप्टर नीचे आए और रस्सी को भी अब वो नीचे फेंके। अब आप देखेंगे हेलीकॉप्टर फिर आगे आएगा और फिर रस्सी को नीचे किया जाएगा। पवन शर्मा हमारे साथ फिर से जुड़ रहे हैं। पवन, बहुत ही ड्रामेटिक rescue operations हैं और दाद देनी पड़ेगी जो सुरक्षा कर्मियों की कि इतने आराम से उनको हार्नेस पहनाया, उनके सामान को एक बैग में डाला। अब उनको कहा जा रहा है कि आप बैठिए। जब ये हेलीकॉप्टर फिर से वापस आ रहा है वो इशारा कर रहा है कि अब आप रस्सी नीचे कीजिए, हम तैयार हैं।
बिल्कुल हेलीकॉप्टर पहुंच चुका है। जो दोनों लोग फंसे हुए थे उनको बाढ़ से बचने के लिए जो इक्विपमेंट्स होते हैं, जो एक विंच लगाने के लिए जो एक हुक होती है, वो दोनों हुक उनको लगा दी गई है। और यहाँ से एक जवान जो नीचे एयरफोर्स का था, उन दोनों लोगों को मेंटली तौर पे भी प्रिपेयर कर लिया गया है कि किस तरह से वो रस्सी के सहारे से ऊपर जाएंगे और वहां से चॉपर जो है उनको लेकर सुरक्षित जगह पे उतारेगा। तो ये एक ड्रामेटिक rescue operation है एयरफोर्स का। लगभग तीन घंटे हो चुके हैं यहाँ पर लोगों को फंसे हुए और अभी प्रयास जो है, जिस तरह से आप देखते हैं तो एक व्यक्ति को बांधा जा रहा है, जो एयरफोर्स का जवान नीचे आया था।
अब आप जी हाँ आप जी और और और, और अगर अगर रस्सी के विजुअल्स हैं, थोड़ा सा अगर हम जूम इन कर पाएं, और बहुत बढ़िया, मैं दाद दूंगा पवन आपके और आपको और आपके साथ जो वीजे हैं उनको कि आपने जो तस्वीरें हैं बिल्कुल सही तरीके से दिखाई हैं। और ये हम देख सकते हैं पवन, देखिए एक एक करके उस रस्सी को उनके थ्रू दोनों को लिंक किया जा रहा है और ऐसा लग रहा है कि तीनों एक साथ ऊपर उठाए जाएंगे। ये देखिए नॉट बनाकर फिर उनको लिंक किया जा रहा है, बोल रहे हैं कि थोड़ा आगे आइए, आप उठिए मत अभी, और ये उनको लिंक किया गया। अब दो हार्नेस और सुरक्षा कर्मी के साथ जो कैराबाइनर जो लिंक होगा उससे लिंक जोड़कर लगता है तीनों को एक साथ उठाया जाएगा।
हाँ बिल्कुल, देखिए जो एयरफोर्स के जवान थे उन्होंने रस्सी को नीचे फेंका था और जो इनको इक्विपमेंट लगाए गए थे, हुक जो लगाई गई थी, उनको पूरी तरह से पैक कर लिया गया है और एक के साथ एक व्यक्ति को उनके जो कंधे पे बिठा के यहाँ से हुक किया जाएगा ऊपर की ओर। और अभी एक अगले कुछ मिनटों में जिस तरह से आप देखें अभी वो उनको उठाना शुरू हो गया है। ये देखिए दोनों व्यक्ति जो है वो निकल चुके हैं, चॉपर लेकर उनको निकला है, चॉपर लेकर उनको बाहर पर लोग कितनी संख्या में लोग वहां पर पहुंचे हुए हैं।
अरे वाह, क्या ड्रामेटिक विजुअल्स हैं कि सुरक्षा कर्मी अभी वहां इंतजार कर रहा है कि चौपर उसे वापस लेने आएगा, लेकिन इन दोनों को कहा कि आप रस्सी पकड़े रहिए, बस अब अब आपको ले जाएंगे हवाई सैर। इस तरह से हवाई सैर शायद कभी उन्होंने ख्वाबों में भी नहीं देखा होगा, पर इस वक्त वो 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 अब ये कह रहे होंगे कि सुरक्षा कर्मियों का, वायुसेना का, आर्मी का, हमारे सुरक्षा बलों का धन्यवाद कि इस तरह का नज़ारा हमें दिया।
फंसे हुए थे उनको निकालने का प्रयास एयरफोर्स की ओर से किया गया था।
कहा हम थोड़ी तीन घंटे से फंसे हुए थे, ये सोच रहे थे कि हमारी रक्षा कौन करेगा, हम यहाँ से बाहर कैसे निकलेंगे, और अब ये नज़ारा देखने मिल रहा है उन्हें तवी नदी का, पूरे जम्मू का एरियल दर्शन करने मिल रहा है, जैसे कि ये चौपर इनको सुरक्षित इस तरफ ले आएगा, किनारे ले आएगा। अब ये देखना ज़रूरी है कि क्या इनको पूरी तरह से चौपर के अंदर विंचअप किया जाता है कि या ऐसे ही इनको किनारे की तरफ ले आते हैं। अब लग रहा है कि चौपर ने थोड़ी सी उड़ान भरी है, थोड़ा सा हाइट गेन किया है और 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 किन, किनारे की तरफ आते हुए धीरे धीरे इनको उतारा जाएगा। जी पवन।
तो दोनों लोग फंसे हुए थे और फिर जो इनको लेकर वापस जाएगा। तो कुल मिलाकर ये एक ड्रामेटिक रेस्क्यू है एयरफोर्स का, जो लगभग सुबह दस बजे के करीब जहां जब ये लोग फंस गए थे, अचानक तवी नदी में बाढ़ आ गई थी क्योंकि पहाड़ों में लगातार बारिश हो रही थी। तो इसमें जो पहले लोग फंसे हुए थे उनको निकालने का जो अटेम्प्ट किया गया था वहां पर सीढ़ी की वजह से, लेकिन वो दोनों पानी में बह गए थे जो नीचे जाकर सुरक्षित एक किनारे पर लग गए। लेकिन दो लोग जो यहाँ पर फंसे हुए थे, क्योंकि यहाँ पर जो तवी का जलस्तर है वो काफी बढ़ता जा रहा है लगातार। और अभी जो अगर हम कहें तो rescue operation पूरा हो चुका है, दोनों लोगों को सुरक्षित बाहर जो यहाँ पर है और कैमरा।
जी हाँ, अब देखिए उस तरफ जो ता, उस तरफ का जो छोर है जहां पर सारे रेस्क्यू ऑपरेशंस और सबको रेस्क्यू कर कर वहां पर लैंड किया जा रहा है, तो ऐसा लग रहा है कि धीरे धीरे चॉपर उस तरफ गया और वहां पर जो सुरक्षाकर्मी मौजूद थे उनको उन्होंने जाकर उनको अनहार्नेस किया। अब चॉपर फिर से इस तरफ आएगा, जो सुरक्षाकर्मी यहाँ मौजूद है इशारे कर रहा है, चॉपर फिर उसे लेने आएगा। वो अपने आप को वापस उस रस्सी पर अपने आप को हार्नेस के ज़रिए और जो कैराबाइनर जो लिंक होता है उसके ज़रिए अपने आप को फिर से उस रस्सी से जोड़ लेगा और फिर इसको भी एकदम सेफली उस तरफ ले जाया जाएगा, किनारे की तरफ ले जाया जाएगा और ये rescue operation इसके साथ यहाँ पर समाप्त होंगे। अब देखना यह है कि क्या आसानी से चॉपर फिर से इस तरफ आ पाता है, क्योंकि पानी का स्तर अगर आप देखें तो दीवार पर देखिए, जहां तक गीली दीवार है वहां तक पानी का स्तर था, अब थोड़ा सा नीचे होता हुआ पानी का लेवल जो है कम होता हुआ लग रहा है। लेकिन आप देखें किस तरह से बहाव है और बहुत लंबा बराज है, ये बनाया नहीं गया, अभी भी अंडर कंस्ट्रक्शन है, बना नहीं है पूरी तरह। और अचानक जैसे पवन बता रहे थे कि यहाँ पूरा पानी का जो स्तर है बढ़ गया और पानी का बहाव बहुत तेज हो गया। आप देखें किस तरह से कितने उफान पर है और कितने तेज हैं करंट्स। अब देखिए धीरे धीरे ये फिर जो विजुअल्स आ रहे हैं, हेलीकॉप्टर देखिए साइडवेज मूव कर रहा है, साइडवेज अपने आप को मूव करते हुए धीरे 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 एकदम पिन पॉइंट उस दीवार के ऊपर अपने आप को प्लेस करेगा। कैमरा नंबर टू पर आप देखें कैसे इन दो लोगों को आ, उठाया गया वहां से दीवार के ऊपर से हार्नेस के जरिए एक से और दोनों साथ में जुड़कर, और फिर हेलीकॉप्टर धीरे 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 किनारे की तरफ इनको ले गया। थोड़ा सा इनको थोड़ा सा हाइट गेन करके फिर साइडवेज जाकर वहां पर उस तरफ सुरक्षा कर्मियों ने फिर इनको बचा लिया, इनको इनको रेस्क्यू किया, इनको निकाल दिया। अब देखिए, अब ये जो सुरक्षा कर्मी था जिसने अपनी जान जोखिम में डालकर दीवार पर लैंड किया और इन दोनों को बचाया, अब इसकी बारी है, इसको अब लिफ्ट किया जाएगा। वो घुटनों के बल बैठा है बैठा है और इशारे कर रहा है कि देखिए मैं हूं सुरक्षित, मैंने अपने आप को लिंक कर लिया, अब आप मुझे लिफ्ट कीजिए, आप हाइट गेन कीजिए। और जैसे ही हेलीकॉप्टर ने हाइट गेन किया तो सुरक्षाकर्मी भी उठ के चला गया और तालियों की गड़गड़ाहट, वहां जितने लोग देख रहे हैं जोरदार तालियां बज रही है इस काम के लिए, इसकी वीरता के लिए। और जिस तरह से सुरक्षा कर्मियों ने और उस हेलीकॉप्टर चालक की को भी दाद देनी पड़ेगी, कितने प्रिसिशन से, आराम से, संयम से उन्होंने ये पूरा काम किया है। तो जितनी ये रेस्क्यू टीम है इनको हम सलाम ठोकते हैं, क्योंकि इन्होंने दो लोगों की नहीं तीन लोगों की जान बचाई। इससे पहले लैडर के जरिए कोशिश की थी, तब लोग कामयाब नहीं हो पाए थे। जो दो व्यक्ति थे वो जो पानी में गिर गए वो भी तैरकर आधा किलोमीटर आगे ही सही लेकिन किनारे पहुंच गए। तो जितने ये लोग पांच लोग यहाँ फंसे थे सबकी जानें बच गई हैं। और ये सुरक्षाकर्मी उस तरफ जाता हुआ हेलीकॉप्टर भी धीरे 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 और बराज के पीछे छुप जाएगा। ये सुरक्षाकर्मी बराज के पीछे छुप गया और वहीं पे लैंडिंग एरिया है, वहां पर वो अब लैंड करेगा और हेलीकॉप्टर भी धीरे धीरे लैंड करेगा। तो ये rescue operation उसके साथ समाप्त हुए, लेकिन बहुत ही ड्रामेटिक विजुअल्स हमें देखने को मिले हैं आज यहाँ Akhada में जम्मू तावी से। और ये तावी नदी पर जो बराज है बन रहा था वो अभी अभी भी बना नहीं है, पानी अभी भी उफान पर है। पवन हमारे साथ हैं। पवन, तो इसके साथ ये rescue operation अब खत्म हुए कि या और भी कुछ लोग फंसे हुए हैं?
बिल्कुल, जो rescue operation खत्म हो चुका है। एयरफोर्स की तरफ से जो लोग फंसे हुए थे उन लोगों को सुरक्षित बाहर निकाल लिया गया है। ये एक ड्रामेटिक रेस्क्यू था एयरफोर्स का। सुबह लगभग दस बजे के करीब जो इन्फॉर्मेशन मिली थी एडमिनिस्ट्रेशन को कि पांच पांच लोग तवी नदी में फंसे हुए हैं, उनको निकालने के लिए एयरफोर्स की तरफ से यहाँ अटेम्प्ट किए गए और यहाँ पर इनको निकाला गया है। अभी की अगर हम बात करें, सभी लोगों को सुरक्षित निकाल लिया गया है और जो एयरफोर्स का हेलीकॉप्टर है वो वापस अपनी जो बेस है वहीं की ओर निकल गया है।
जी हाँ, और तालियों की बहुत हमने गूंज सुनी। वहां पर जो लोग थे वो बहुत हर्षित हुए थे जिस तरह से इनको बचा लिया गया, बहुत खुश दिखाई दिए वहां पर लोग।
हाँ बिल्कुल, काफी संख्या में लोग यहाँ पर जो थे वो पहुंचे हुए थे और उन्होंने जो जिस तरह से सुरक्षा बलों का जो अटेम्प्ट हुआ है, लोगों ने तालियां बजाकर जवानों का हौसला बढ़ाया, एयरफोर्स के जवानों का, कि जिस तरह से एक ड्रामेटिक rescue operation किया गया, क्योंकि बहुत मुश्किल था जिस इलाके में ये लोग फंसे हुए थे, क्योंकि तेज हवा का भी प्रेशर था और नीचे पानी का बहुत ज्यादा गहरा पानी है और गहरे पानी का जब ऊंचाई से पानी बैरेज से नीचे गिरा था तो एक प्रेशर जो बिल्डअप हो रहा था उस वजह से हेलीकॉप्टर इस इलाके में नहीं पहुंच पा रहा था, जिस वजह से उसको काफी ऊपर रहकर वहां से विंच को नीचे फेंका गया, रस्सी को रस्सी के सहारे हुक लगाकर दो अटेम्प्ट फेल होने के बाद तीसरे अटेम्प्ट में इन दोनों लोग जो फंसे हुए थे उसको बाहर निकाला गया सुरक्षित।
पहली बार उन्होंने लैडर की कोशिश की थी, सीढ़ियों से कोशिश की थी और वो नाकामयाब रहे। फिर दूसरी बार इन्होंने विंच का इस्तेमाल किया है।
अब बिल्कुल, जो पहले दो लोगों को निकालने का प्रयास किया, क्योंकि जिस इलाके में जो पिलर हैं, जो तभी का जो, जो बैरेज नया पुल बन रहा है, वहां पर जो अंडर कंस्ट्रक्शन है और वहीं पर जो जब उन्हें वहां से सीढ़ियों का ऊपर से सीढ़ी नीचे फेंकी दोनों को निकालने के लिए, तो वहां पे जगह कम थी और प्रेशर बहुत ज्यादा, ऊपर हेलीकॉप्टर का प्रेशर भी हवा का नीचे ही और था, नीचे पानी का बहाव भी तेज था, जिस वजह से दो लोग सीढ़ी को नहीं पकड़ पाए थे और जो सीढ़ी थी वो पिलर के दूसरी तरफ चली गई और दोनों लोग पानी में बह गए थे, जो लगभग पाँच सौ मीटर नीचे जाकर किनारे पे लगे हैं।
जी
दोनों लोग वो लोग भी दोनों सुरक्षित हैं और अभी यहाँ पर जो अटेम्प्ट किया गया वो पूरी एक जैसे हम कह सकते हैं कि ड्रामेटिकल मूव था पूरा एयरफोर्स की तरफ से कि पहले एक अपने जवान को उतारा गया, फिर जो लोग फंसे हुए थे उनको हुक्स लगाई गई और फिर उनको रेस्क्यू किया गया ऊपर।
जी हाँ, जान बची सो लाखों पाए। बहुत बड़े ड्रामेटिक विजुअल्स। पांच लोग फंसे हुए थे, दो पानी में गिरे लेकिन फिर भी किनारे तक पहुंच गए और तीन लोगों को तीन लोगों को हवाई रेस्क्यू किया गया और जिसमें से दो के विजुअल्स हमने लाइव देखे आते हुए, बहुत ही ड्रामेटिक विजुअल्स। और इन्हीं विजुअल्स के साथ और इस खुशखबरी के साथ कि पांचों की जान बच गई है। पवन शर्मा धन्यवाद। लेंगे एक छोटा सा ब्रेक, Akhada में खबरें जारी हैं, बने रहिए हमारे साथ।